देखिए, आज हम समझने वाले हैं प्लानिटरी गियर सिस्टम के बारे में। प्लानिटरी गियर सिस्टम या इसको हम Epicyclic Gear Train भी बोल देते हैं। जैसे कि मैंने कल वाली वीडियो में आपको बोला था कि मैं Epicyclic Gear Train आपको करवाऊंगा, तो बहुत कम होता है कि ये Epicyclic Gear Train समझ आ जाए, लेकिन इस वीडियो में अल्टीमेट समझाया गया है। और मेरी तरफ से ये है कि मैं सिर्फ इसको हिंदी भाषा में डब करके बताऊंगा, हिंदी भाषा में आपको इसे एक्सप्लेन करूंगा, इससे ज़्यादा मेरा इसमें रोल नहीं है। और ऐसी वीडियो ना बनी है ना आगे बनेगी कभी, मुझे लगता है, जैसा मेरा मानना है। तो पार्ट वन है ये सिंगल सेट, इसका नाम है सिंगल सेट। ओके, तो हमारे पास इस वीडियो में किस तरह से समझाएंगे, बड़ा अल्टीमेट तरीके से समझते रहना और इसको सम, किस तरह से एक्सप्लेन करें। देखो देखिए हमारे पास सबसे पहले एक टैंक दिखाया जाता है यहाँ पे, ठीक है, आर्मी में टैंक होता है नॉर्मली, आपने देखा होगा। तो टैंक में अगर आप देखा जाए तो हमारे पास टॉर्क बहुत ज़्यादा चाहिए होती है, टॉर्क बहुत ज़्यादा चाहिए होती है इसको स्टार्ट करने, क्योंकि इनर्शिया ज़्यादा है। देखो चढ़ाई भी चढ़नी है इसने, और देखिए ये लीवर चेंज करता है और लीवर चेंज करने के बाद देखो स्टार्ट कर देता है। लीवर चेंज करते ही वो जो है हमारे पास टैंक है वो ऊपर चढ़ना स्टार्ट कर देगा। तो लीवर हमारे पास क्या है, ऐसा क्या कर देगा, ऐसा क्या कर देगा। तो ये देखो इतनी ज़्यादा इसमें टॉर्क चाहिए होती है कि चढ़ाई चढ़ना है हर इसने। ओके, सिंपल है, चढ़ाई चढ़ना है बड़ा मुश्किल होता है, कई बार प्लेन में है तो स्पीड भी चाहिए हमें। तो ये सब कुछ किस तरह से किया जाए, इसके लिए हमें पता है कि हमें गियर बॉक्स की जरूरत है। गियर बॉक्स की बात करें तो हमारे पास गियर बॉक्स जो होता है ना, वो हम जब देखते हैं तो जैसे मैंने पहले समझाया हुआ है, सिंक्रोमेश गियर बॉक्स भी समझाया हुआ है, मैंने कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स भी समझा रखा है, ठीक है, स्लाइडिंग गियर बॉक्स भी समझा रखा है। तो ये जब वो गियर बॉक्स है ना, वो हमारे पास क्या आ जाता है कि एक बहुत बड़ा सेट आ जाता है उसके अंदर कि काफी सारे गियर्स होंगे, चेंज करेंगे, गियर गियर के साथ मैच करेगा, किस तरह से करेगा, वो हमारे पास सेटिंग करनी होती है। लेकिन हमारे पास एक बहुत ही अच्छी इन्वेंशन है जिसको हम कहते हैं प्लानिटरी गियर, ठीक है, प्लानिटरी गियर या Epicyclic Gear Train, ये हमारे पास होती है। ये हमारे पास क्या है, Epicyclic Gear Train है, ठीक है। इसको हम फ्रंट से देखेंगे, ये साइड व्यू है इसका, फ्रंट व्यू ये है इसका। फ्रंट व्यू में आपको देखने को मिलता है कि इसमें गियर्स हैं अलग अलग टाइप के, और आपको जान के हैरानी होगी कि इन इसी से आपने इधर उधर कुछ नहीं करना, कोई गियर इधर उधर नहीं करना, आप इन्हीं सेट से <coughs> गियर की जो हमारे पास टॉर्क भी बढ़ा सकते हो, टॉर्क बढ़ा सकते हो, स्पीड भी बढ़ा सकते हो, सिर्फ इन्हीं से। मतलब गियर हमारे पास किस तरह से सेट किए हुए हैं कि अगर हम इसकी फंक्शनिंग चेंज कर दें तो हमारे पास अलग अलग टॉर्क आएगी। कहीं पे हमें टॉर्क चाहिए ज़्यादा तो टॉर्क मिल जाएगी, कहीं पे हमें स्पीड ज़्यादा चाहिए तो हमें स्पीड मिल जाएगी।
अकॉर्डिंगली हम सेट कर सकते हैं सिर्फ इसकी ही मदद से। तो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और कॉम्प्लिकेटेड भी है, तो प्लीज इसको एक एक बात को ध्यान से सुनना। ये होता है हमारे पास सन गियर, ठीक है। जैसे सन गियर क्यों? क्योंकि सन बीच में होता है और प्लैनेट्स बाहर घूमते रहते हैं ना, तो ये सन गियर है, ये सन गियर है, तो ये हमारे पास इसको हम सन गियर बोल देंगे। ओके, ये इस तरह से दिखाया गया है ये। ओके, ये हमारे पास जो है, ये हमारे पास होते हैं प्लेनेटरी गियर्स। प्लेनेटरी गियर्स ये प्लैनेट्स की तरह है, सन वो है, वो प्लैनेट है इसको, ठीक है। ये तीन हमारे पास लगे हुए हैं इस सिस्टम में, आप अलग-अलग तरीके से हो सकता है। और ये जो है हमारे पास वो है रिंग गियर। रिंग गियर ये आउटर है, रिंग गियर है। इतना सा काम है, ठीक है। आपको बताऊं, इतने से काम से हमने गियर का रेशियो चेंज कर लेना है। अल्टीमेट चीज, गियर का रेशियो चेंज कर देना है हमने इसकी मदद से। अब हमारे पास एक और पार्ट है इसमें जिसको हम क्या कहेंगे, प्लेनेट कैरियर। ये है प्लेनेट कैरियर, मतलब हमारे पास जो प्लेनेट गियर है ना वो इसके ऊपर लगे होते हैं इस तरह से, ये वन, ये टू और ये थ्री, ये इस तरह से इसके ऊपर लग जाते हैं और ये पूरा का पूरा स्लाइड करके हम उसके साथ लगा देते हैं और ये अपने एक्सिस पे इस तरह से घूम सकते हैं। ये दिखाया जा रहा है कि इस तरह से अपने एक्सिस पे भी और इस तरह भी घूम सकते हैं, दोनों तरीके से ये घूम सकते हैं। तो इस तो वही बात देखो, जैसे हमने समझा, देखो फिर हम, मैं बार बार कहता हूं कि नेचर से ही हमने सब कुछ सीखा है, नेचर से ही सीखा है हमने। और नेचर में हमने ये देखा है कि हमारे पास प्लैनेट्स जो है अपने एक्सिस पे भी घूमते हैं, ऐसे भी घूमते हैं और सन के अराउंड भी घूमते हैं, और ये भी इसी तरह से कर रहे हैं। हमने नेचर से सीखा है तो नेचर भी इसी तरह है, इसलिए वो प्लैनेट्स, इसका हमारे पास प्लैनेट गियर है, ये सन, प्लैनेट और रिंग गियर, ये तीन चीजें हैं। अब देखिए हमारे पास इसमें सिस्टम एक बार समझना, सिस्टम सिर्फ एक बार समझना और बार बार आपको उसी चीज की समझ आती रहेगी और बार बार हमारे पास एक्सप्लेनेशन जो होगी इसी के बेस पे होगी। पहले बात समझ लो, बाद में मैं आपको और ज्यादा एक्सप्लेन करूंगा, पहले बात समझ लो। क्या सबसे पहले हमने क्या किया कि सन गियर को हमने क्या कर दिया, सन गियर को हमने सीधा इंजन के साथ जोड़ दिया। ये इंजन के साथ जुड़ा, कौन सा, सन गियर। तो ये हमारे पास सन गियर है, तो चला दिया, ये सन गियर सीधा सीधा जुड़ गया। और क्या कर सकते हैं हम, और इसमें मतलब तरीके क्या क्या हैं, हम रिंग गियर को भी जोड़ सकते हैं हम इंजन के साथ। ये रिंग गियर है तो रिंग गियर भी इंजन के साथ सीधा जोड़ सकते हैं। अभी ये, अभी ये मत सोचना कि कैसे जोड़ा कैसे जोड़ा, अभी उस पर फोकस मत करो। जोड़ा है और ये इन, ये ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में सब कुछ चल रहा है, तो अभी ये टेंशन मत लो कि कैसे जोड़ा। अभी सिर्फ ये समझना है कि ये जोड़ा गया और इसको इंजन के साथ कनेक्ट किया गया। ओके, इंजन के साथ कनेक्ट किया गया। अब तीसरा क्या है, प्लेनेट कैरियर को भी इंजन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तीसरा तरीका ये है कि इंजन, हम अलग अलग है ना, देखो पहले सन के, सन को घुमा के इंजन के साथ जोड़ दिया, या इंजन को जोड़ दिया हमने प्लैनेट्स के साथ, प्लैनेट गियर के साथ, या हमने रिंग गियर के साथ। तीन चीजें हैं, तीनों के साथ जोड़ जोड़ के देख लिया, तीनों के साथ जोड़ जोड़ के देख लिया। तो ये हमारे पास क्या है, रिंग गियर के साथ। और इसके अलावा क्या कर सकते हैं, इसके अलावा ये कर सकते हैं सन गियर को आउटपुट बना दें, आउटपुट पे जोड़ दें। वो कैसे, फिर मैं कहूंगा प्लीज इस पे फोकस मत करना अभी कि कैसे, अभी कैसे नहीं, अभी सिर्फ ऑप्शन समझो कि क्या होगा। ओके, ये हमारे पास क्या है कि आउटपुट में हमने सन गियर को जोड़ दिया ताकि जो व्हील्स हैं सन गियर के साथ साथ घूमे। देखो सन गियर के साथ साथ घूमेंगे, ये इस तरह से घूमेंगे, सिंपल। क्यों, अगर ये घूमेगा तो वो, हम अगर रिंग गियर को आउटपुट जोड़ दें, रिंग गियर को आउटपुट के साथ जोड़ दें ताकि रिंग गियर घूमे तो आउटपुट भी घूमे, हमारे पास व्हील घूमे, ठीक है। और तीसरा वही हमारे पास क्या है, कैरियर, प्लेनेट कैरियर है, ये कैरियर घूमे और हमारे पास क्या हो जाए, व्हील भी घूमे। तीन आगे, तीन इनपुट वाले, तीन आउटपुट वाले, तीन उस तरह से जोड़ सकते थे, तीन इस तरह से जोड़ सकते हैं, हमारी मर्जी है। वो मेरे पास छह ऑप्शन आ गई हैं, छह ऑप्शन आ गई हैं कि अगर रिंग हमारे पास सन है, सन को इनपुट, सन को आउटपुट, रिंग को इनपुट, रिंग को आउटपुट, हमारे पास प्लेनेट कैरियर को इनपुट, प्लेनेट कैरियर को आउटपुट, इन तीनों को अलग अलग ऑप्शन को अलग अलग तरीके से जोड़ सकते हैं। एक को इनपुट बना दो, किसी और को आउटपुट बना दो, इसी तरह से हमने करना है। लेकिन ये इनपुट आउटपुट किस तरह से करें, क्या करें और इससे गियर रिडक्शन होगा कैसे, वो अब, अब हम समझेंगे इसमें। इसमें सबसे मेन बात क्या है कि अगर आपने कहीं पे गियर रेशो चेंज करनी है, कहीं पे गियर रेशो चेंज करनी है, तो सिंपल सा आइडिया ये है कि हम इसको क्या करें कि एक जगह पे लॉक लगा दें, कि हम इसके ऊपर बेल्ट है इस तरह से चढ़ाएं कि हम इसको लॉक कर सकें। तो हम लॉक करते हैं, देखिए ये देखिए ये चल रहा है, अभी ये लॉक लग गया है, देखो हिल नहीं रहा ये। इसको कहते हैं रिएक्शनरी, मतलब लॉक लगना, बस आप ज्यादा मत समझना, इसमें ज्यादा टेंशन नहीं। अब इसको देखो, रिंग गियर को भी ऊपर बेल्ट चढ़ा दी, अगर घुमाए तो घुमाए, लॉक लगा दिया तो लॉक लग गया, ये लॉक लग गया, ठीक है, ये लॉक लग सकता है। और तीसरा क्या है हमारे पास, प्लेनेट कैरियर, कि अगर ये चलता है तो चलता है, लेकिन अगर रोकना चाहे तो इसको बेल्ट से टाइट कर दिया और ये लॉक हो गया। तो तीन तरह से हम इसको लॉक कर सकते हैं, तीन तरह से लॉक कर सकते हैं। अब देखिए इसका फायदा कहाँ मिलेगा इसका। और चौ-, चौथा एक और चीज है, ये हमारे पास क्या है कि हमारे पास क्लच प्लेट है। क्लच प्लेट क्या है, वो इस तरह से वर्क करेगी कि हमारे पास ये सन गियर, ये सन गियर है ना जो, ये प्लान इसके साथ जुड़ा हो, मतलब क्लच हमारे पास प्लेट ऐसी है कि अगर ये चले ये भी चले, लेकिन अगर हम मूव करें उस चीज को तो सन गियर और रिंग गियर आपस में अटैच हो जाए, वो एक साथ चले। अभी इस पे अगर फोकस नहीं करना, दिमाग में नहीं, देखो मैं फिर से कहूंगा, अगर शायद आपको रिपीट देखनी पड़ सकती है वीडियो, शायद दो या तीन बार देखनी पड़ सकती है अगर ना समझ आए तो, लेकिन आपको समझ आ जाएगा, ये मेरे गारंटी है। ओके, ये है हमारे पास वो क्लच जिसके कारण हमारे पास एंगेज डिसएंगेज हम कर सकते हैं, सन गियर और रिंग गियर को आपस में अटैच कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं जी, स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें हमारे पास अलग-अलग सिस्टम क्या बन सकता है, सिस्टम क्या बन सकता है। ओके, तो कैसे करेंगे, कौन सा रोकेंगे, कौन सा नहीं रोकेंगे, उस सब की जो अलग-अलग कंडीशन बनेगी, कौन सी बनेगी, न्यूट्रल बन जाएगा। इसी के अंदर देखो, इसी के अंदर न्यूट्रल भी, गियर रिडक्शन भी, ओवर ड्राइव मतलब स्पीड बढ़ाना, गियर रिडक्शन करना, स्पीड कम करना, रिवर्स करना और डायरेक्ट ड्राइव सीधा करना। यही होता है ना, न्यूट्रल होता है, फर्स्ट गियर होता है, स्पीड कम है, ठीक है, सेकंड गियर होता है, स्पीड बढ़ जाती है, स्पीड बढ़ जाती है, रिवर्स गियर होता है हमारे पास और डायरेक्ट हमारे पास होता है। ऐसे ही होता है ना गियर बॉक्स में, इसमें भी वही सब कुछ हो रहा है, लेकिन किस तरह से हो रहा है, neutral, gear reduction, over drive, reverse, direct drive, ये सब कुछ कैसे हो कैसे रहा है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए पूरे सिस्टम में समझना पड़ेगा कि ये किस तरह से हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले न्यूट्रल की देखते हैं। इसमें हम किसी भी चीज को टाइट नहीं करेंगे। टाइट नहीं करने का मतलब हम उसको लॉक नहीं करेंगे, सब कुछ अपनी अपनी जगह पे चलता रहेगा। देखो किसी चीज को लॉक नहीं कर रहे। इंजन का हमारे पास ये जो है, इंजन को डायरेक्ट जोड़ा गया है सन, सन वाले के साथ, बीच वाले के साथ जोड़ा गया है, सन वाले के साथ जोड़ा गया डायरेक्ट, ताकि सन गियर घूमेगा, ये सन गियर के साथ घूमेगा, ये वाला, ये डायरेक्ट जोड़ा गया है, सन गियर के साथ जोड़ा गया है। ओके, ये हमारे पास हो गया पहली कंडीशन कि सन गियर को हमने पावर दे दी है, पावर दे दिया, लेकिन लॉक किसी को नहीं किया। अब देखो ये चल रहा है, ये भी चल रहा है, ये भी चल रहा है, लेकिन ये अपनी जगह पे चल रहा है, ये वाली आर्म नहीं हिल रही, ये शाफ्ट नहीं हिल रही। इसमें देखना, ये देखो ये गियर अपनी जगह पे चल रहा है, ये चल रहा है, ये चल रहा है, लेकिन ये नहीं हिल रहा, ये नहीं हिल रहा, मतलब शाफ्ट नहीं हिल रही। देखो क्या मस्त आइडिया, न्यूट्रल है ये गियर, ये न्यूट्रल गियर है। देखो अब इसमें अगर देखें तो हमारे पास इसको दिखाने के लिए ये देखो, ये पत्ती सी लगा दी, ये घूम रही है शाफ्ट, ये शाफ्ट नहीं घूम रही, ये रुकी हुई है, ये रुकी हुई है, क्योंकि हमने किसी भी चीज को लॉक नहीं लगाया, किसी भी गियर को लॉक नहीं लगाया। इसका मतलब है कि हमने न्यूट्रल में लगा दिया इसको, ये न्यूट्रल है, अभी गाड़ी नहीं हिलेगी। लेकिन अभी हमने गाड़ी चलानी है तो हमें क्या चाहिए, हाई टॉर्क चाहिए। हाई टॉर्क चाहिए तो हम क्या करेंगे, अब हमने लॉक लगाना है एक चीज को। देखो प्लेनेट कैरियर आउटपुट, हमारे क्या, हमने क्या करना है कि हमारे पास ये बाहर वाला रिंग जो है, रिंग गियर है, हमने उसको क्या कर दिया, लॉक कर दिया। ये हम, हमने क्या कर दिया, लॉक कर दिया। ये चीज बाहर वाली जो है लॉक कर दी। अब देखो हम, हमारे पास क्या हो रहा है, यहां से पावर आई, इस, इसको चलाया, इसने इसको चला दिया, ये बंद है, इसके कारण ये वाली चीज हिलने स्टार्ट हो जाएगी और गियर हमारे पास यहाँ पे स्पीड मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। देखो अब देखो ये हिलने लग गया, ये बाहर वाला बंद है लेकिन उस बाहर वाला बंद करने के कारण ये हिलने लग गया, अपनी जगह पे ऐसे हिलने लग गया। पहले एक जगह पे ऐसे चल रहा है, जैसे अर्थ एक जगह पे चलती रहे लेकिन सन का चक्कर ना लगाए, लेकिन यहाँ क्या कर रही है, अपनी जगह पे अर्थ चल रही है और साथ में सन का भी चक्कर लगा रही है। देखो सन का भी चक्कर साथ में लगा रही है। ओके, सिंपल है, सन का भी साथ में ये देखो चक्कर लगा रही है। इसके कारण क्या हो गया कि इसकी स्पीड देखो ज्यादा है और इसकी स्पीड कम है, तो इसको कहते हैं गियर रिडक्शन। पहला गियर लगा दिया हमने, फर्स्ट गियर लगा दिया। ये हम नहीं करेंगे, ये सारा कुछ <coughs> जो सिस्टम है वो करा हुआ है ताकि हम मूव करें हैंडल को और वो मूव हो जाए। ये हमारे पास देखो स्पीड ज्यादा और इसकी स्पीड कम, लेकिन ये अगर एक एंगल से समझें कि किस तरह से कितनी स्पीड रिड्यूस हो रही है या टॉर्क कितना बढ़ रहा है, टॉर्क कितना बढ़ रहा है, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको ना ध्यान से देखो, एक बार ध्यान से देखो इन चीजों को। देखो ये नहीं चल रहा, बाकी चल रहे हैं, ठीक है, बाकी चल रहे हैं। अब देखो अगर इसके ऊपर लाइंस लगाएं तो ये देखो चल रहा है, ये स्पीड पे चल रहा है और ये धीरे धीरे चल रहा है। देखो ये पूरा एक चक्कर काट लिया इसने और ये अभी वन थर्ड ही चला है। दोबारा देख लो इस चीज को, दोबारा चीज को देख लो ताकि आपको समझ आ सके, कभी भी आप भूलो ना। मैं बार बार आपको दिखाने के लिए तैयार हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखो इसने स्टार्ट किया, इसने स्टार्ट किया और ये देखो पूरा ये घूम गया यहाँ तक और ये सिर्फ अभी वन थर्ड ही घूमा है। तो गियर रिडक्शन मिल गया, हमने स्पीड कम कर दी, स्पीड कम कर दी, टॉर्क बढ़ गया, टॉर्क बढ़ गया, ये वन थर्ड हो गया। क्या किया हमने, रिंग गियर को बाहर वाले को रोक दिया, बाहर वाले रिंग गियर को रोका तो उसके कारण क्या हो गया, प्लेनेट कैरियर चलता रहा और हमारे हमें गियर की स्पीड कम कर दी हमने। अब दूसरा क्या है, दूसरा ये है कि हम सिस्टम और करें और ज़्यादा हम अलग चीज़ करें। क्या कर सकते हैं कि हमें थोड़ी सी स्पीड बढ़ानी है, सेकंड गियर लगाना है, ठीक है, सेकंड गियर लगाना है। अब हमने क्या किया, अब हमने जब लॉक लगाया ना तो लॉक लगा दिया इसको, देखो इसको लॉक लगा दिया, सन गियर को लॉक लगा दिया, इस इसको चला दिया।
इसको लॉक लगाने से क्या होगा, अब हमारे पास स्पीड जो थोड़ी सी बढ़ जाएगी। अब देखो अब क्या हो जाएगा, ये देखो ये चल रहा है, ये पूरा बाहर वाला रिंग गियर चल रहा है और सन वैसे का वैसे, ये देखो पूरा चक्कर काट लिया और इसने कितना टू थर्ड काटा। पहले वन थर्ड तक चक्कर काट रहा था, अब टू थर्ड, मतलब थोड़ी सी स्पीड इंक्रीज कर दी, सेकंड गियर लगा दिया हमने, सेकंड गियर लगा दिया। बात समझे? दोबारा देख लो भाई, दोबारा देख लो, लेकिन इस चीज को समझ लो। हमने क्या किया, फिर से कह रहा हूं, सन गियर को हमने लॉक लगा दिया। हमने क्या किया, सन गियर को लॉक लगा दिया। सन गियर को जैसे ही लॉक लगाया तो ये देखो स्पीड देखो कैसे चेंज हुई। ये रिंग गियर बाहर वाला घूम रहा है, सन गियर रुका हुआ है, लेकिन ये वाली आउटपुट मिल रही है इससे टू थर्ड। तो वो प्लेनेट कैरियर घूम रहा है, उसके कारण शाफ्ट घूम रही है, उसके कारण शाफ्ट घूम रही है। आई होप कि ये चीजें क्लियर हो जाए आपको। बहुत ही ज्यादा खतरनाक चीज है ये, अगर नहीं समझ आए तो बहुत ज्यादा गलत चीज है, समझ आ जाए तो बहुत मजेदार चीज है, बहुत मजेदार चीज होती है। ठीक है, समझ आया? थोड़ा सा समझ आया? तो हमने थोड़ा सा स्पीड में चेंज ला दिया। अब थोड़ा सा स्पीड पे ये चलने लग गया, मतलब टायर थोड़े से स्पीड पे चलने लग गए। ठीक है, अब ये सब, सब आउटपुट कहां से मिल रही थी? कैरियर से। अब हमने उल्टा कर दिया थोड़ा सा, अब हमने उल्टा कर दिया। ये कैसे करेंगे, क्या नहीं होगा, फिर से कहूंगा प्लीज इस पे ध्यान मत देना, इस पे ध्यान मत देना कि क्या, कैसे हम इसको इंजन के साथ जोड़ेंगे, क्या करेंगे, कौन सा क्लच लगाएंगे, प्लीज ऐसे मत करना, नहीं तो वहीं उलझे रह जाओगे, यहां नहीं ध्यान होगा। ये कॉन्सेप्ट समझ लो, बाद में हमें उसके बारे में भी समझ लेंगे कि कैसे करते हैं। अभी हमने जो प्लेनेट कैरियर को इनको, इनको इनपुट बना दिया। पहले कौन इनपुट था? सन गियर। अभी कौन है? ये इनपुट है। अगर प्लेनेट कैरियर हमारे पास इनपुट आ जाए तो ओवर ड्राइव हमें मिल जाएगा, स्पीड बढ़ने लग जाएगी, स्पीड बढ़ने लग जाएगी। उल्टा कर दिया मतलब, ठीक है, उल्टा कर दिया। अब हमारे पास जो है, हम अब हमने क्या कर देना है, लॉक लगाना है। लॉक किसको लगाना है? हमने सन गियर को लॉक लगा देना है। ठीक है, अब देखते हैं, और आउटपुट कहां से मिलेगी? अब देखो उल्टा कर दिया, पहले हम अलग करा था, उल्टा करा है, सिस्टम उल्टा कर दिया। अब पहले हमारे पास सन गियर को पावर मिली थी, आउटपुट हमारे पास प्लेनेट कैरियर था। अब प्लेनेट कैरियर को इंजन के साथ जोड़ा और हमारे पास आउटपुट मिल रही है रिंग गियर से, रिंग गियर से आउटपुट मिल रही है। तो ये देखना, अब चलाया तो देखो, अब चीज देखो, सन हमने क्या करा है, प्लेन प्लेनेट वाले को चलाया है, उसके कारण हमारे पास जो है वो देखो, ये स्पीड इस तरह से मिलेगी, देखो स्पीड इस तरह से मिलेगी, ये देखो ये लॉक लगा दिया, देखो अब लॉक लगा दिया किसको, सन वाले को, सन को लॉक लगा दिया, सन अब रुक चुका है, लेकिन रिंग गियर घूमना स्टार्ट कर दिया। कौन किसको चला रहा है? प्लेनेट कैरियर रिंग गियर को चला रहा है।
प्लेनेट कैरियर रिंग गियर को चला रहा है। देखो रिंग गियर चल रहा है, अब स्पीड बढ़ गई, अब, अब प्लेन एरिया पे स्पीड बढ़ चुकी है इसकी, स्पीड बढ़ चुकी है इसकी। इजी, थोड़ा सा समझ आया, थोड़ा सा समझ आया। तो स्पीड थोड़ी बढ़ चुकी है, लेकिन अब स्पीड को कैसे देखा जाए कि ये बढ़ चुकी है या नहीं बढ़ चुकी है, तो हम वैसे ही करेंगे, फ्रंट व्यू से इसको देखेंगे। और इसको भी एक बार देख लो, देखो इसकी स्पीड देखो और इसकी स्पीड देखो कितना भाग रहा है ये, ये धीरे धीरे चल रहा है और ये भाग रहा है। तो हमारे पास क्या होगा, ये देखो अब स्पीड देखो, ये इनपुट है, ये आउटपुट है, ये आउटपुट है, ये इनपुट धीरे धीरे एक चक्कर देखो, ए यहां तक पहुंचा, यहां तक, और ये एक चक्कर काट चुका है। ये देखो ये इसने पूरा चक्कर अब काटा है और ये डेढ़ चक्कर काट चुका है। स्पीड डेढ़ गुना कर दी हमने, स्पीड डेढ़ गुना कर दी। दोबारा देख लो चाहे इसे, अब देखो दोबारा देखो, इसको लॉक लगा दिया, सन गियर को लॉक लगा दिया, और आउटपुट कहाँ से मिली, रिंग गियर से। अब देखो ये यहाँ से चला, ये अभी बेचारे ने देखो ये यहीं पहुंचा और ये रिंग गियर कहाँ पहुंच चुका है, ये यहाँ तक पहुंचा और रिंग गियर कहाँ पहुंच चुका है, ये यहाँ तक पहुंचा और रिंग गियर पूरा कर गया। अब ये पूरा यहाँ तक किया और रिंग गियर ने डेढ़ चक्कर काट दिया और आउटपुट ने डेढ़ चक्कर काट दिया, तो डेढ़ गुना स्पीड बढ़ गई हमारे पास। बात समझ में आई या नहीं ये बताओ, ठीक है। अल्टीमेट चीज है, और अगर आपको समझ आएगा तो ला, लाइक जरूर कर देना वीडियो को, ओके, लाइक जरूर कर देना वीडियो को। अब हमारे पास जो है क्या करना है, अब हमने सिस्टम और चेंज करना है। अब हमारे पास जो आउटपुट मिलेगी वो सन गियर से मिल जाएगी, सन गियर से मिल जाएगी, और हमारे पास इनपुट हमारे पास वही प्लेनेट कैरियर से ही है। अब देखो लॉक लगा दिया उसने, लॉक लगा दिया कि इसको, इसको बाहर वाले रिंग को लगा दिया, रिंग गियर को हमने लॉक लगा दिया, सन गियर से आउटपुट ले ली, सन गियर से आउटपुट ले ली। अब इससे क्या होगा, इससे और ज्यादा स्पीड इंक्रीज हो जाएगी, स्पीड इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, प्लीज इसको आराम से समझो, बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है। लेकिन देखो किसी ने बनाया होगा तो कैसे दिमाग लगाया कि किसी को लॉक लगा दे, क्या करें। हमने सिर्फ हैंडल इधर उधर करना है हमने, और लॉक वगैरह सब कुछ अपने आप करना है। उसने किसको लॉक लगाना है। अब देखो स्पीड देखो इसकी, ये बेचारा यहाँ तक पहुंचा अभी और इसने एक गियर एक चक्कर पूरा भी कर दिया। दोबारा देख लो चाहिए इसको, दोबारा देखो, ये यहाँ से बेचारा यहाँ तक किया है और ये देखो इसकी स्पीड, ये आउटपुट मिल रहा है यहाँ से हमें, ये टायर के साथ जोड़ा हुआ है। ये देखो ये अभी बेचारा यहाँ पहुंचा है और ये कितनी स्पीड काट चुका है। क्योंकि हमारे पास क्या होता है कि बड़ा गियर, अभी तो हमारे पास क्या है कि इसमें एक चीज नोट करना कि किस तरह से स्पीड बढ़ रही है। ये रिंग बड़ा है, ये देखो ये चीज बड़ी है, बड़ा आप इनको मत देखो, आप पूरे को देखो, पूरा कैसे है, पूरा चक्कर बड़ा है। बड़ा गियर जब छोटे को चलाता है तो क्या होती है, स्पीड बढ़ती है ना। छोटा बड़े को चलाता है तो टॉर्क बढ़ती है, बड़ा छोटे को चलाता है तो स्पीड बढ़ती है। तो हमारे पास ये स्पीड बढ़ गई। इस तरह से आप स्पीड को बढ़ा सकते हो। आप तीन गुना स्पीड कर रहे हो, तीसरा गियर हमारे पास पड़ चुका है। तो दिमाग देखो किस तरह से लगाया हुआ है, दिमाग देखो, ठीक है, किस तरह से दिमाग का इस्तेमाल किया हुआ है, सब कुछ इसमें इस्तेमाल करके और बाद में हमारे पास बनते हैं बाकी चीजें। ओके, अब देखो लास्ट हमारे पास प्लेनेट कैरियर को अगर रोक दें, अगर हम प्लेनेट कैरियर को रोक दें, देखो लॉक लगा दें प्लेनेट कैरियर को, अगर हम इसको लॉक लगा दें तो उसके कारण रिवर्स मिलेगा हमें, उसके कारण क्या मिलेगा, रिवर्स मिलेगा हमें। अब हमने क्या किया कि ये देखो हमारे पास जो ये इनपुट आ रही है वो किसके साथ, सन के साथ, ठीक है। और ये हमारे पास देखना, ये देखना, अब लॉक लगा देंगे, किसको लॉक लगा देंगे, प्लेनेट कैरियर को, प्लेनेट कैरियर को लॉक लगा देंगे। प्लेनेट कैरियर को जैसे ही लॉक लगाते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, सन गियर से ये चला, लेकिन ये पूरा आपस में घूमना बंद हो गया, ये यही अपनी जगह पे घूम रहा है। और आउटपुट कहाँ से मिल रही है, आउटपुट हमें मिल रही है यहाँ से, ये ऊपर, ऊपर से, ऊपर से मिलेगी तो ये इस साइड घूमेगा, ये चीज इस साइड, ये चीज इस साइड घूमेगी, ठीक है, समझो इसी को, ये चीज इस साइड घूमेगी, ये इधर, और ये इस साइड घूमेगा, क्योंकि इंटरनल गियर है, इंटरनल गियर आपस में सेम होता है, तो ये रिवर्स मिल गया हमें, ये रिवर्स मिल गया हमें। तो यहां से रिवर्स हमें इससे मिलेगा, इससे मिलेगा रिवर्स गियर। तो इससे रिवर्स गियर का हमने सीख लेना है, इससे रिवर्स गियर का हमने सीख लेना है। तो रिवर्स गियर किस तरह से लगता है वो हमने क्या किया, इनपुट दे दिया सन को, प्लेनेट कैरियर को रोक दिया और बाहर से हमने आउटपुट ले ली, ठीक है। अब हमारे पास डायरेक्ट ड्राइव, डायरेक्ट ड्राइव की स्पीड पूरी जो इतनी है उसकी बाहर, बाहर भी स्पीड उतनी हो, उसी क्लच प्लेट का इस्तेमाल कर लिया। क्लच प्लेट का इस्तेमाल करते हुए सन गियर और रिंग गियर दोनों को आपस में अटैच कर दिया इकट्ठा, इकट्ठा अटैच किया तो देखो, ये देखो अब स्पीड कहाँ से मिल रही है, जितनी इसकी है उतनी ही इसकी है, जितनी इसकी स्पीड उतनी ही इसकी स्पीड। ये देखो सेम है, ये सेम स्पीड है, तो ये हमारे पास होता है, देखो ये सेम स्पीड पे चल रहा है, ये सेम स्पीड पे चल रहा है। तो इस तरह से आप इन चीजों को समझ सकते हैं, इस तरह से आप इन चीजों को समझ सकते हैं। ओके ओके, तो ये हमारे पास Theory of Machin के लाइव लेक्चर में हमारे पास ये सब कुछ मैंने करवा रहा हूँ, ठीक है, मैं ये सब कुछ करवा रहा हूँ। तो ये लाइव लेक्चर्स में इसका इंपॉर्टेंस है, इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो जो ये अभी बाद में यही वीडियो जो है, ये वीडियो हमारे पास यूट्यूब पे भी जानी है, तो यूट्यूब पे अगर आप देख रहे हो अब तो आपको बताऊं कि मेरी ऐप जरूर डाउनलोड करें। ऐप में हमारे पास ये सब कुछ अवेलेबल है और Theory of Machin का Full Syllabus वहाँ पे मैं करवा रहा हूँ।